आज की जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है आंवला से बनने वाली रेसिपी। आंवला के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, यदि आप सुंदर बाल चाहते हैं, अच्छी स्किन चाहते हैं तो आंवला को अपने खाने में किसी न किसी तरीके से ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं आज की इस रेसिपी को, जो कि बिल्कुल सिंपल है लेकिन टेस्टी बहुत है। इसके लिए हमने लिए यहाँ पर आधा किलो आंवला, जिसको अच्छी तरह साफ़ पानी से धो लिया। उसके बाद कढ़ाई में पानी को उबलने के लिए रखा, उसके ऊपर एक छन्नी रखी, आंवले रखे और आंवले को ढक दिया। ऐसा करने से हम इन आंवलों को स्टीम करेंगे लगभग 20 मिनट तक, जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। यहाँ पर आंवले को भाप में पकते हुए हो गए हैं 20 मिनट। अब हम इसकी लिड को हटाकर देखते हैं। किसी भी कांटे से या फिर हम टूथपिक से एक बार इसको हल्का सा दबा कर देखेंगे। ये देखिए, ये कांटा पूरी अंदर चला गया है, यानी कि जो आंवला है पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन स्ट्रेनर को इस कढ़ाई से हटा लेंगे और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब हमने इनकी जो सीड है, इनकी जो गिटक होती है, हमने उसके बीज को अलग कर देना है और आंवले के जो स्लाइसेस हैं थोड़े मोटे मोटे, वैसे तो इसके अंदर एक स्लाइसेस का कट का निशान होता है, हमने उसी मोटे मोटे स्लाइसेस में इस आंवले के स्लाइसेस को कट कर लेना है और सारे जितने भी बीज हैं इनको अलग कर देना है। यहाँ पर हमने आंवले उबाले नहीं बल्कि स्टीम किए, क्योंकि अगर हम आंवले उबालते तो जो भी इसके आंवले के फ़ायदे होते हैं, जो इसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू होती है, वो सारी पानी में चली जाती। तो स्टीम करने से ही ऐसा नहीं होता, जितने भी न्यूट्रिशन हैं वो सारे आंवले के अंदर ही रह जाएंगे और हमें उसके भरपूर फ़ायदा मिलेगा। अब गैस पर रखेंगे कढ़ाई और उसमें डालेंगे चार चम्मच सरसों का तेल। तेल को जैसे ही हल्का सा गर्म होगा, हम इसमें डालेंगे कुछ अचारी मसाले, जिसमें हमने रेगुलर घर के चम्मच यूज़ करेंगे और इसमें लेंगे एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच धनिया, साबुत वाला धनिया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच ही हम लेंगे काली मिर्च और काली वाली सरसों और आधा चम्मच लेंगे हम कलौंजी, जिसे हम निजेला सीड भी कहते हैं। तेल यहाँ पर गर्म हो गया है, हमने इन मसालों को सीधा इसमें डाल देना है। हमने इन मसालों को ना तो पहले भुना है और ना ही इनको कूटा है। आप चाहें तो अगर आपको साबुत मसाले का टेस्ट अच्छा नहीं लगता, इसको हल्का सा कूट सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही आपको लगे कि तेल के साथ ये मसाले हल्के से क्रैकल हो गए हैं, तो हम इसमें डाल देंगे आंवले को और इसको तीन चार मिनट तक लगातार चलाते हुए हमने इसको भूनना है और गैस की फ्लेम को तेज़ रखना है ताकि इन मसालों का फ्लेवर जो है इस आंवले के साथ बहुत बढ़िया तरीके से आ जाए। अब यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक टुकड़ा अदरक का। अगर ग्राम में देखेंगे तो बीस से पच्चीस ग्राम अदरक है। अदरक को छीलने के बाद ग्रेट करके आंवले के साथ मिला दें और साथ में मिला दें इसमें दो सौ ग्राम गुड़। गुड़ की जगह पर आप चीनी यूज़ कर सकते हैं या फिर मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ के साथ अगर आप इसको बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। अब हमने इसको तब तक पकाना है जब तक कि गुड़ पिघल नहीं जाता और आंवले के साथ पूरे मसाले और जो गुड़ है पूरे अच्छी तरह से मिल नहीं जाता।
इस टाइम पर अगर आप चाहें तो कढ़ाई को ढक दें और गैस की फ्लेम को लेकिन तेज़ ही रखें, क्योंकि हमने इस तेज़ गैस पर गुड़ को पूरी तरह से मेल्ट करना है ताकि ये आंवले के साथ अच्छी तरह से मिल जाए। ये वाली रेसिपी को आप बनाने के बाद अगर आप फ्रिज में भी ये स्टोर करके रखते हैं तो एक महीने तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। एक महीने तक इस रेसिपी को कुछ नहीं होगा, एक महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। बस यही है कि जब भी आप इसको यूज़ करें तो इसके अंदर गीला चम्मच ना लगाएं, सूखी चम्मच यूज़ करें और इस आंवले की जो रेसिपी है, अचार या मुरब्बा या फिर लौंजी, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर गुड़ पिघल चुका था, हमने इसमें डाला एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर से इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो हमने डाला है तो मिर्च और हल्दी का जो फ्ले कलर आएगा थोड़ा सा ऑरेंज में आएगा। तो इस जो आंवले की रेसिपी बनेगी इसका कलर बहुत अच्छा आएगा, तो इसलिए हमने काश्मीरी मिर्च और हल्दी दोनों यूज़ की हैं। अब हमने इन सबको तब तक पकाना है जब तक कि ये थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाता। हमने यहाँ पर एक तार की चाशनी नहीं बनानी, बल्कि एक चिपचिपी सी चाशनी बनानी है ताकि जो ये हल्का सा चिपचिपा हो जाए, क्योंकि ठंडा होने के बाद भी ये गाढ़ा होगा। इसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच काला नमक, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। यहाँ पर देखिए काफ़ी हद तक ये गुड़ और आंवला गाढ़ा हो चुका है। इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल बंद, क्योंकि जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा और हम बाद में फ्रिज में रखेंगे तो ये टाइट नहीं होगी, बल्कि सॉफ्ट सी मज़ेदार सी लौंजी हमारी बनकर तैयार होगी। तो ये बनकर हमारी बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार सी, हेल्दी तरीके से बनने वाली amlacandyrecipe, जिसको हमने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है। अब आप इसको जब भी खाना खाएं, इसके चार, तीन से चार चम्मच इसकी अगर लेते हैं तो आपको इसके आंवले के भरपूर फ़ायदे मिलते हैं और vitamin c की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी और आपकी इम्यूनिटी भी और स्ट्रांग हो जाएगी। तो आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं इसी तरह की और भी बहुत सारी टेस्टी, मज़ेदार सी, आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।